नमस्कार, आप देख रहे हैं टारगेट विद alok online institute। मैं हूँ विवेक मिश्र। शाम को आठ बज चुके हैं, वक्त हो चला है 8 पीएम न्यूज बुलेटिन के साप्ताहिक करंट अफेयर्स का। अपने इस खास सेशन में हम बीते सप्ताह की उन सभी जरूरी खबरों पर नजर डालते हैं जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो चलिए आज की बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। प्रधानमंत्री ने स्वतंत्रता दिवस के अपने भाषण में कहा था कि सरकार महिलाओं के विवाह की न्यूनतम उम्र पर पुनर्विचार करेगी। वर्तमान में तय नियमों के अनुसार पुरुषों और महिलाओं के लिए विवाह की न्यूनतम उम्र सीमा 21 वर्ष और 18 वर्ष है। आपको बता दें कि इस बाबत 2 जून 2020 को एक समिति का भी गठन किया गया है। इस समिति को केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने मातृत्व की आयु, मातृ मृत्यु दर और महिलाओं के पोषण स्तर में सुधार से संबंधित जांच के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया था। यह टास्क फोर्स महिलाओं के स्वास्थ्य संबंधी तमाम जांच के साथ विवाह की उम्र और मातृत्व के सहसंबंध की भी जांच करेगी। माना जा रहा है कि यह समिति तमाम खास मापदंडों की जांच करेगी और महिलाओं के लिए विवाह की उम्र 21 वर्ष तक बढ़ाने के विकल्प पर विचार करेगी। 20 अगस्त को दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने दिल्ली के दूसरे कोविड 19 सीरोलॉजिकल सर्वे के परिणाम का हवाला देते हुए कहा कि सीरो सर्वे में 29.1 फीसदी लोगों में एंटीबॉडी पाया गया। इसका मतलब है कि दिल्ली में तकरीबन अट्ठावन लाख लोगों में कोरोना के खिलाफ एंटीबॉडी बनी पाई गई। दिल्ली में यह सर्वे 1 से 7 अगस्त के बीच किया गया था। इस सर्वे में यह पता लगाने के लिए रक्त के नमूनों की जांच की जाती है कि लोगों में वायरस संक्रमण के खिलाफ कितने एंटीबॉडी बने हैं। यह आंकड़ा पिछले सर्वे के मुकाबले छह फीसदी ज़्यादा है। स्वास्थ्य मंत्री ने पहली सीरो रिपोर्ट का जिक्र करते हुए कहा कि 27 जून से 10 जुलाई तक किए गए सर्वे में पता चला था कि तकरीबन 24 फीसदी लोगों के नमूनों में एंटीबॉडी की मौजूदगी पाई गई थी, जिसका मतलब है कि वे कोविड 19 से प्रभावित थे। इस सर्वे के लिए विभिन्न आय वर्ग के लोगों के 15,000 से अधिक नमूने इकट्ठे किए गए थे। दिल्ली के सभी 11 जिलों में संपन्न इस सर्वे में साउथ ईस्ट दिल्ली में सबसे ज़्यादा तैंतीस दशमलव दो फीसदी लोगों में एंटीबॉडी पाई गई है, जबकि सबसे कम 16.3 फीसदी एंटीबॉडी साउथ वेस्ट दिल्ली में पाई गई। इसके बाद दिल्ली में सीरोलॉजिकल सर्वे के अगले दो चरण सितंबर और अक्टूबर में संपन्न कराए जाएंगे।
स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लाल किले की प्राचीर से लगातार सातवीं बार राष्ट्र को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन की घोषणा किया। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा, इससे देश के स्वास्थ्य क्षेत्र में नई क्रांति आएगी और तकनीक के माध्यम से लोगों की परेशानियाँ कम होंगी। इस योजना के तहत हर भारतवासी का अपना एक यूनिक आइडेंटिटी नंबर होगा, जिसमें आपके स्वास्थ्य से जुड़ी सभी जानकारियाँ शामिल होंगी। इस मिशन के ज़रिए पर्सनल मेडिकल रिकॉर्ड और जाँच सेंटर जैसे संस्थानों को एक ही डिजिटल प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध कराया जाएगा। इस व्यवस्था से देश के दूर दराज इलाकों में रहने वाले लोगों तक चिकित्सकीय सुविधाएँ पहुंचाई जा सकेंगी। पीएम केयर्स फंड पर विपक्ष और एक्टिविस्ट की ओर से सरकार पर लगाए जा रहे आरोपों के बीच शीर्ष अदालत ने एक अहम फैसला सुनाया। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि पीएम केयर्स फंड को नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड में ट्रांसफ़र करने की कोई आवश्यकता नहीं है। एक एनजीओ की दायर याचिका को खारिज करते हुए शीर्ष अदालत ने कहा कि पीएम केयर्स फंड के पैसे को एनडीआरएफ में ट्रांसफ़र करने का आदेश नहीं दिया जा सकता। एनजीओ ने कोरोना महामारी के चलते फंड्स को ट्रांसफ़र करने का निर्देश सरकार को देने की मांग की थी। याचिका में आरोप लगाया गया था कि पीएम केयर्स फंड में आए पैसों की जानकारी देने से बचा जा रहा है। 19 अगस्त को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने साझा पात्रता परीक्षा आयोजित करने के लिए राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी या नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी या एनआरए के गठन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में संपन्न हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में यह अहम फैसला लिया गया। फैसले के बाद प्रकाश जावड़ेकर ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि फ़िलहाल अभी युवाओं को नौकरियों के लिए अलग अलग परीक्षाएँ देनी पड़ती हैं। इस संदर्भ में श्री जावड़ेकर ने आगे कहा कि ऐसी परीक्षाओं के लिए अभी लगभग 20 भर्ती एजेंसियाँ हैं और युवाओं को परीक्षा देने के लिए अलग अलग स्थानों पर भी जाना पड़ता है। उन्होंने कहा, इस संदर्भ में परेशानियों को दूर करने के लिए लंबे समय से मांग की जा रही थी। इसी समस्या को देखते हुए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने यह अहम फैसला किया है। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने इस फैसले को ऐतिहासिक बताते हुए कहा कि शुरुआत में तीन एजेंसियों की परीक्षाएँ राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी के दायरे में आएँगी। एक अधिकारी ने बताया कि शुरुआत में इसके दायरे में रेलवे भर्ती परीक्षा, बैंकों की भर्ती परीक्षा और कर्मचारी चयन आयोग आएँगे। इस परीक्षा में हासिल किए गए स्कोर तीन साल तक मान्य होंगे। परीक्षा आयोजित करने के लिए प्रत्येक ज़िले में कम से कम एक परीक्षा केंद्र स्थापित किया जाएगा।
20 अगस्त को स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 का परिणाम घोषित हुआ। मध्य प्रदेश का इंदौर लगातार चौथी बार देश का सबसे स्वच्छ शहर बना रहा। इसके बाद गुजरात के सूरत और महाराष्ट्र के नवी मुंबई का स्थान रहा, जबकि उत्तर प्रदेश के वाराणसी को सर्वश्रेष्ठ गंगा टाउन का खिताब मिला। नई दिल्ली को देश की सबसे स्वच्छ राजधानी शहर के लिए पुरस्कृत किया गया। जालंधर छावनी बोर्ड को देश के सबसे स्वच्छ छावनी बोर्ड का पुरस्कार मिला। 40 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में सबसे स्वच्छ शहर गुजरात का अहमदाबाद शीर्ष पर रहा। यह सर्वेक्षण आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जाता है। आपको बता दें कि पहली बार स्वच्छ सर्वेक्षण 2016 में किया गया था। इसमें तिहत्तर प्रमुख शहरों का मूल्यांकन किया गया था। हाल ही में सुरेश रैना और महेंद्र सिंह धोनी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया। संन्यास की घोषणा पहले धोनी ने, फिर रैना ने किया। हालाँकि धोनी अभी आईपीएल खेलते रहेंगे। धोनी टेस्ट मैच से पहले ही संन्यास ले चुके हैं, लेकिन अभी वनडे और टी ट्वेंटी का हिस्सा बने हुए थे। लेकिन अब महेंद्र सिंह धोनी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से भी संन्यास लेने की घोषणा की है। धोनी क्रिकेट के तीनों ही फॉर्मेट के कप्तान भी रह चुके हैं। भारतीय विदेश मंत्रालय ने 17 अगस्त को यूएई से बातचीत के दौरान कहा कि भारत ने यूएई को भारतीय अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण क्षेत्रों में निवेश के लिए आमंत्रित किया है। इस संदर्भ में भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर और यूएई के विदेश मंत्री अब्दुल्ला बिन जायद अल नाहयान ने विस्तृत बातचीत की। भारतीय विदेश मंत्रालय ने कहा कि फ़ूड पार्क, राजमार्ग, बंदरगाह, हवाई अड्डे, अक्षय ऊर्जा और रक्षा क्षेत्र जैसे तमाम क्षेत्रों में भारतीय पक्ष ने यूएई को निवेश करने के लिए आमंत्रित किया है। बैठक के दौरान यूएई की ओर से कोरोना महामारी में किए गए सहायता के लिए एस जयशंकर ने यूएई का शुक्रिया अदा किया। बीते कुछ दिनों से अरुणाचल प्रदेश के दो स्वायत्त परिषद यानी ऑटोनोमस काउंसिल पूरे अरुणाचल प्रदेश को भारतीय संविधान की छठवीं अनुसूची या अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए के दायरे में शामिल करने की मांग कर रहे हैं। वर्तमान में छठवीं अनुसूची असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्य में लागू होती है और अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए नागालैंड को विशेष राज्य का दर्जा देता है। भारतीय संविधान की छठवीं अनुसूची असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के लिए प्रावधान करती है। मध्य प्रदेश सरकार ने बड़ा फैसला करते हुए सूबे के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वादा किया कि प्रदेश में सरकारी नौकरियों के लिए स्थानीय युवाओं को पहली प्राथमिकता दी जाएगी और इसके लिए हम आवश्यक कानूनी प्रावधान कर रहे हैं।
हाल ही में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में संपन्न हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में 50 वर्ष के लिए सार्वजनिक निजी भागीदारी मॉडल के तहत देश के तीन हवाई अड्डे जयपुर, गुवाहाटी और तिरुवनंतपुरम को लीज पर देने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। इस संदर्भ में जारी विज्ञप्ति में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अडानी एंटरप्राइजेज लिमिटेड को संचालन, प्रबंधन और विकास के लिए भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण के जरिए संचालित की जाने वाली तीन हवाई अड्डों को लीज पर देने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। लीज की अवधि 50 वर्ष सुनिश्चित की गई है। इसके बाद में सभी दायित्व पुनः एएआई के पास वापस आ जाएँगे। नशीले पदार्थों की तस्करी रोकने के लिए बने ब्रिक्स देशों के कार्य समूह की चौथी बैठक 16 अगस्त को आयोजित की गई। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई इस बैठक में भारतीय प्रतिनिधित्व मंडल का नेतृत्व नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के प्रमुख राकेश अस्थाना ने किया, जबकि रूस, ब्राजील, चीन भी इस बैठक का हिस्सा था। इस बैठक में नशीले पदार्थों की तस्करी रोकने के लिए भारत ने ब्रिक्स देशों के साथ सूचनाओं के आदान प्रदान पर जोर दिया ताकि निकट भविष्य में होने वाले किसी भी प्रकार के नशीले पदार्थों की तस्करी पर रोक लग सके। राकेश अस्थाना को बीएसएफ का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। वर्तमान में आईटीबीपी के प्रमुख एसएस देसवाल बीएसएफ महानिदेशक का अतिरिक्त कार्यभार संभाल रहे थे। राकेश अस्थाना बीएसएफ के 27वें महानिदेशक होंगे। राकेश अस्थाना गुजरात कैडर के उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। उन्होंने अपने सेवा काल के दौरान सीबीआई में अधीक्षक, पुलिस उप महानिरीक्षक, अतिरिक्त निदेशक और विशेष निदेशक पद पर अपनी सेवाएँ दे चुके हैं। बीएसएफ के महानिदेशक नियुक्त होने से पूर्व वे नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के साथ नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का अतिरिक्त कार्यभार संभाल रहे थे। बीएसएफ विश्व की सबसे बड़ी सीमा सुरक्षा बल है। इसका प्रमुख कार्य शांति की सुरक्षा करना है। बीएसएफ में एक सौ छियासी बटालियन है, जिसमें 2.65 लाख बहादुर और समर्पित जवान देश की सेवा के लिए तैनात हैं। हाल ही में टेरी यानी the energy and resources institute और एनडीएमए यानी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने संयुक्त रूप से मिलकर फ्लड अर्ली वार्निंग सिस्टम या फ्यूज लॉन्च किया है। इसको विकसित करने में भारत मौसम विज्ञान और असम राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का भी योगदान रहा। मौसम पूर्वानुमान आधारित इस चेतावनी प्रणाली के जरिए बहत्तर घंटों के भीतर चेतावनी मिल जाया करेगी। हाल ही में कोविड 19 महामारी के दौरान आजीविका की समस्या का सामना कर रहे यौन कर्मियों, जिसमें एचआईवी एड्स और ट्रांस पर्सन जैसे कमजोर समूहों द्वारा the global fund to fight AIDS, TB and malaria में याचिका दायर किया गया। एचआईवी एड्स से प्रभावित आबादी की ओर से दायर इस याचिका में भोजन, अक्षय और आपातकालीन चिकित्सा जैसे बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए धन आवंटित करने के लिए मांग किया गया है।
भारत के प्रख्यात शास्त्रीय गायक पंडित जसराज का 90 वर्ष की उम्र में 17 अगस्त को अमेरिका के न्यू जर्सी में निधन हो गया। पंडित जसराज का जन्म वर्ष 1930 में हरियाणा में हुआ था। पंडित जसराज भारतीय शास्त्रीय संगीत के सबसे प्रमुख गायकों में से एक थे। ये मेवाती घराने से ताल्लुक रखते थे। मेवाती घराना संगीत का एक स्कूल है। हाल ही में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने डॉक्टर कल्याण कुमार डे द्वारा लिखित पुस्तक Netaji India's Independence and British Archives का लोकार्पण किया। इस पुस्तक में देश की स्वाधीनता आंदोलन के दौरान नेताजी की महत्वपूर्ण भूमिका से संबंधित प्रमाणिक दस्तावेजों का संकलन है। डॉक्टर कल्याण कुमार डे वर्तमान सुभाष चंद्र बोस आईएनए ट्रस्ट के सहायक सदस्य हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पारदर्शी कराधान ईमानदार का सम्मान नामक एक प्लेटफॉर्म की शुरुआत किया। इस प्लेटफॉर्म का उद्देश्य कर अनुपालन में ढील देना और रिफंड में तेजी लाने के साथ साथ ईमानदार करदाताओं को लाभ पहुंचाना है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी सीबीडीटी ने हाल के वर्षों में प्रत्यक्ष करों में कई कर सुधार नियम लागू किए हैं, जिसके तहत साल 2019 में कारपोरेट टैक्स को 30 फ़ीसदी से घटाकर 22 फ़ीसदी कर दिया गया था। कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री सी एन अश्वनारायण ने यह घोषणा किया है कि राज्य सरकार मैसूर और बीदर के बीच एक औद्योगिक गलियारे का निर्माण करेगी। यह गलियारा राज्य में वाणिज्य और उद्योग के विकास को बढ़ाने के लिए किया जा रहा है। इस परियोजना से कर्नाटक को अगले पाँच वर्षों में सकल घरेलू उत्पाद के 35 लाख करोड़ के लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद मिलेगी। एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी ने Delhi Meerut regional rapid transit system के निर्माण का समर्थन करने के लिए एक बिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण को मंजूरी दे दी है। इस प्रणाली का उद्देश्य दिल्ली और मेरठ को जोड़ने वाले पारगमन विकल्पों की स्थापना करके क्षेत्रीय कनेक्टिविटी को बेहतर बनाना है। यह प्रणाली एनसीआर क्षेत्रीय योजना 2020-21 के एकीकृत परिवहन नेटवर्क में तीन प्राथमिकताओं वाले रेल गलियारों में से पहली है। यह परियोजना स्टेशन भवनों, रेल पटरियों, रखरखाव सुविधाओं, बिजली आपूर्ति और कर्षण के निर्माण के लिए लागू की जाएगी। हाल ही में मशहूर पत्रिका फॉर्चून ने विश्व की सबसे बड़ी कंपनियों की सूची फॉर्चून ग्लोबल 500 जारी की। इस सूची में अमेरिकी रिटेल कंपनी वॉलमार्ट को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ। इसके बाद तीन चीनी कंपनियों साइनोपेक समूह, स्टेट ग्रिड और चाइना नेशनल पेट्रोलियम का स्थान रहा। आपको बता दें कि इस सूची में शीर्ष 100 में शामिल होने वाली रिलायंस इंडस्ट्रीज भारत की एकमात्र कंपनी है।
केंद्रीय जनजाति मंत्री ने 19 अगस्त को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए देश के 31 शहरों में Tribes India on wheel mobile van को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। ट्राइफेड अपनी इस नई पहल से सुनिश्चित करती है कि किसी भी व्यक्ति को जैविक प्राकृतिक रूप से प्रतिरक्षा बढ़ाने वाले ज़रूरी उत्पादों को खरीदने के साथ एक सतत और गुणवत्तापूर्ण जीवन शैली अपनाने के लिए घर से बाहर न निकलना पड़े। हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के लिए एक अपतटीय गश्ती पोत यानी ओपीवी लॉन्च किया गया, जिसका नाम सार्थक रखा गया। समुद्री सुरक्षा बढ़ाने के लिए तटरक्षक बल द्वारा तैनात पाँच ओपीवी में सार्थक चौथे स्थान पर है। इस ओपीवी को मेक इन इंडिया के तहत गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा विकसित किया गया है। यह जहाज़ अत्याधुनिक नेविगेशन एवं संचार उपकरण सेंसर से सुसज्जित है। भारतीय रेलवे द्वारा मणिपुर में दुनिया का सबसे लंबा पिलर ब्रिज का निर्माण कराया जा रहा है। यह ब्रिज 141 मीटर ऊँचा है, जो मोंटेनिग्रो, यूरोप में एक सौ उनतालीस मीटर लंबे माला रेजेका पुल के रिकॉर्ड को भी पीछे छोड़ दिया। यह पुल 111 किलोमीटर लंबी जीरीबाम डपुल इम्फाल रेलवे लाइन परियोजना का एक हिस्सा है। इस परियोजना में 45 सुरंगें हैं, जिसमें बारहवीं सुरंग उत्तर पूर्व की सबसे लंबी सुरंग होगी। प्रत्येक वर्ष 19 अगस्त को विश्व मानवता दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस उन लोगों के लिए समर्पित है जो मानवता के लिए कार्य करते हैं और इसके लिए उन्होंने अपने पूरे जीवन को समर्पित कर दिया है, जिससे पूरे विश्व में मानवता कार्य करने की प्रेरणा और संदेश दिया जा सके। विश्व मानवता दिवस की शुरुआत साल 2018 में प्रस्ताव पारित करके किया गया था। इस प्रस्ताव को स्वीडन द्वारा लाया गया था। 19 अगस्त 2003 को इराक में महासचिव के विशेष प्रतिनिधि सर्जिया पिएरा डी मेलो की मृत्यु बम विस्फोट में हो गया था। इस घटना में उनके 21 सहकर्मी भी मारे गए थे। इसी घटना के बाद इस पहल की शुरुआत हुई थी। हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री ने इंडिया रेड क्रॉस सोसाइटी के राष्ट्रीय मुख्यालय के ब्लड बैंक में थैलेसीमिया स्क्रीनिंग एवं परामर्श केंद्र का उद्घाटन किया। एक रिपोर्ट के अनुसार विश्व के तकरीबन 270 मिलियन लोग थैलेसीमिया से पीड़ित हैं। थैलेसीमिया मेजर बच्चों की सर्वाधिक संख्या भारत में है। थैलेसीमिया मेजर बीटा थैलेसीमिया का सबसे गंभीर रूप होता है। बीटा ग्लोबिन जीन के विलुप्त होने से यह विकसित होता है। आमतौर पर बच्चों में यह लक्षण साल भर के बाद दिखाई देने लगता है। हाल ही में केंद्रीय एवं किसान कल्याण मंत्री ने भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आईसीएआर के डेटा रिकवरी सेंटर कृषि मेघ की शुरुआत किया। इसका मुख्य उद्देश्य आईसीएआर के महत्वपूर्ण आंकड़ों को सुरक्षित रखना है। इस डेटा रिकवरी सेंटर को हैदराबाद में राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी यानी एनएएआरआई में स्थापित किया गया है। वर्तमान में आईसीएआर का मुख्य डेटा सेंटर नई दिल्ली में भारतीय कृषि सांख्यिकी अनुसंधान संस्थान यानी आईएएसआरआई में स्थापित है। ब्रिटेन के मर्सिडीज रेसर लुइस हैमिल्टन ने Formula One Spanish Grand Prix 2020 का खिताब जीत लिया। हैमिल्टन ने दूसरे स्थान पर रहे नीदरलैंड के रेडबुल रेसर मैक्स वेरस्टापेन को पराजित किया। फिनलैंड के मर्सिडीज रेसर वाल्टेरी वायस ने तीसरा स्थान हासिल किया। हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रीय मौसम विभाग ने बताया कि दक्षिण कैलिफोर्निया रेगिस्तान में डेथ वैली के फर्नेस क्रीक में तापमान चौवन दशमलव चार डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार डेथ वैली के ग्रीनलैंड रैंच में 10 जुलाई 1913 को छप्पन दशमलव सात डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया था। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार उनकी भी पृथ्वी की सतह पर दर्ज किया जाने वाला सबसे अधिक तापमान है। आपको बताते चलें कि डेथ वैली उत्तरी अमेरिका के मोजावे रेगिस्तान के पूर्वी कैलिफोर्निया में एक रेगिस्तान घाटी है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन और एशियाई विकास बैंक ने संयुक्त रूप से tackling Covid 19 youth employment crisis in Asia and Pacific नाम से एक रिपोर्ट जारी किया। इस रिपोर्ट की माने तो कोविड 19 के दौर में तकरीबन 41 लाख भारतीय युवाओं को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा। अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट कहती है कि एशिया और प्रशांत क्षेत्र के 13 देशों में तकरीबन एक से डेढ़ करोड़ युवा अपनी नौकरी खो सकते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक भारत में बेरोजगारी की दर बढ़कर बत्तीस दशमलव पाँच फीसदी हो गई है। Online privacy solution provider Surfshark ने digital quality of life index 2020 जारी किया। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत इंटरनेट गुणवत्ता के मामले में विश्व के सबसे निचले पायदान वाले देशों में से एक है। यह शोध विश्व के पचासी देशों की डिजिटल सेवाओं की गुणवत्ता पर किया गया एक वैश्विक शोध है। इस रिपोर्ट के अनुसार डेनमार्क पहले स्थान पर है, जबकि स्वीडन और कनाडा क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर काबिज हैं। इजराइल में सबसे सस्ते दामों में इंटरनेट उपलब्ध है। यूके, फ्रांस और लिथुआनिया साइबर सुरक्षा और व्यक्तिगत डेटा सुरक्षा प्रदर्शन में शीर्ष स्थान पर रहा। सर्वश्रेष्ठ इंटरनेट गुणवत्ता में सिंगापुर, स्वीडन और नीदरलैंड ने सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया। भारत की बात करें तो समग्र रैंकिंग में पचासी देशों की सूची में भारत का सत्तावनवां स्थान रहा। इंटरनेट की गुणवत्ता में भारत अठहत्तरवें स्थान पर, जबकि इलेक्ट्रॉनिक सुरक्षा के दृष्टिकोण से इसका सत्तावनवां स्थान है।
राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी या एनटीए ने सर्वोच्च न्यायालय में एक याचिका के जवाब में कहा कि अंडर ग्रेजुएट मेडिकल पाठ्यक्रम के लिए राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा यानी नीट विदेशी छात्रों के लिए ऑनलाइन आयोजित नहीं किया जा सकता। एनटीए ने न्यायालय के समक्ष कहा कि मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया यानी एमसीआई के नियमों के अनुसार नीट अनिवार्य रूप से सभी उम्मीदवारों के लिए पेपर बुक प्रारूप में अनिवार्य होती है। केंद्रीय युवा एवं खेल मंत्री ने चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर नागरिकों के बीच फिटनेस को बढ़ावा देने के लिए एक देशव्यापी पहल फिट इंडिया यूथ क्लब की शुरुआत किया। Fit India youth club fit India movement का एक हिस्सा है जो फिटनेस के महत्व के बारे में व्यापक जागरूकता पैदा करने के लिए युवाओं की शक्ति का सही दिशा में प्रयोग करने पर जोर देता है। इस पहल के तहत नेहरू युवा केंद्र संगठन और राष्ट्रीय सेवा योजना को 75 लाख स्वयंसेवकों, स्काउट गाइड एवं राष्ट्रीय कैडेट कोर और अन्य युवा संगठनों के साथ मिलकर देश के प्रत्येक जिले के प्रत्येक ब्लॉक में फिट इंडिया यूथ क्लब के रूप में विकसित किए जाएंगे। फिट इंडिया यूथ क्लब का प्रत्येक सदस्य अपनी दैनिक दिनचर्या में समुदाय के लोगों को 30 से 60 मिनट की फिटनेस गतिविधियों के लिए प्रेरित करेगा। महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के आदेश पर गोवा के राज्यपाल सत्यपाल मलिक को मेघालय का राज्यपाल नियुक्त किया गया। वहीं महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को गोवा का अतिरिक्त कार्यभार सौंपा गया है। यह नियुक्ति राज्यपाल के कार्यभार संभालने के दिन से मानी जाएगी। बतौर राज्यपाल सत्यपाल मलिक बिहार और 2018 में जम्मू कश्मीर के राज्यपाल के रूप में प्रभार संभाल चुके हैं। इनके गवर्नर रहते हुए कश्मीर में अनुच्छेद 370 के प्रावधानों में बदलाव किया गया था। आत्मनिर्भर भारत को बढ़ावा देने के क्रम में केंद्र सरकार ने हाल ही में स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज की शुरुआत की है। यह आत्मनिर्भर भारत की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम के रूप में देखा जा रहा है। इस स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर का निर्माण भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास और सीडेक ने किया। इस चैलेंज में स्मार्ट डिवाइस के लिए हार्डवेयर का निर्माण करना होगा। इस चैलेंज के जरिए देश में स्टार्टअप, नवाचार और अनुसंधान के मजबूत पारिस्थितिकी तंत्र को और गति प्रदान करना है। इस चैलेंज में छात्रों को आमंत्रित किया गया है कि वे इस माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग करते हुए विभिन्न प्रौद्योगिकी उत्पादों को विकसित करें। माई जी ओ वी द्वारा लॉन्च इस चैलेंज के तहत डिफेंस और स्पेस सेक्टर के लिए भी हार्डवेयर का निर्माण किया जा सकेगा। पूर्व भारतीय क्रिकेटर और यूपी सरकार के कैबिनेट मंत्री चेतन चौहान का तिहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया। श्री चौहान ने टीम इंडिया के लिए 1969 से 1978 के बीच 40 टेस्ट मैच खेले थे। उन्होंने 31.54 के औसत से दो चौरासी रन बनाए। इनका बेस्ट स्कोर संतानवे रन रहा। चौहान और गावस्कर की ओपनिंग जोड़ी 1970 के दशक में काफ़ी सफल मानी जाती रही है। इन्होंने अपना पहला टेस्ट मैच 25 दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में और आखिरी टेस्ट मैच 13 मार्च 1981 को न्यूजीलैंड के खिलाफ खेला था। फिलहाल वे अमरोहा जिले की नौगांवा विधानसभा सीट से विधायक थे। कमला हैरिस को डेमोक्रेटिक पार्टी ने अपने उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए चुन लिया है। उम्मीदवारी स्वीकारने के साथ ही कमला हैरिस ने डोनाल्ड ट्रंप पर निशाना साधते हुए अपने एक भाषण में कहा कि ट्रंप एक असफल नेता और बीते चार साल में नेतृत्व करने में नाकाम रहे। कमला हैरिस का उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनना भारत और अमेरिका के द्विपक्षीय संबंधों को भी प्रभावित कर सकता है। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद कमला हैरिस का रुख भारत के विपरीत रहा था। फिलहाल 8 पीएम के इस साप्ताहिक करंट अफेयर्स में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।